हाई एवर्यान गुड इबिनिंग कैसे सब लोग आई होप सोब अच्छे होंगे अच्छे पढ़ा कर रहे होंगे और भाई आई प्यारी कैसे चल रहा है टूटी टूटी फार्स के एक्जाम है आपका जैसे कि मैंने एक नमबर दो नोबर शेट दिया था अले बुड का और मैंने आपके लिए क्या नमबर थ्रिया नमबर फॉर ऩाइट ही ठीक है फिल्ड रस्टे नमबर थ्री में मेरा आयाए स्कोर फिस्टीफॉर और पर्सेंटाइल है नाइनटीटीटू परसेंट बाकि नमबर फॉर दिया था नमबर फॉर में मैं राया है सिस्टीटू इसे भी आच्छा हो सकता था था ठीक है तो जिनों को ने अलिबूर दे रहे हैं आप लोग मोग टेस्ट बताए आपका तीन नंबर और चार नंबर से क्या स्कोर रहा आप लोग वह से बहुत सरे लोग दे दिये होंगे क्योंकि बहुत लेट हो चुका है ठीक है मैं अभी भी दे रहा हूं आप लोग का स्कोर काड़ बताए क्या कैसे रहा और परसेंटाएल बताए और एक चीज बताऊंगा भाई अरबी पीयो प्रिलिम्स में मेरा जो स्ट्राटीजी रहता है ठीक है वो स्ट्राटीजी में आपके साथ अभी स्यार कर रहा हूं एक चीज याद रखना हम एसा कि करके मतलब 40 करके में जाऊंगा या फिर रिजिनिंग कर रहा हूं तो रिजिनिंग खतम करके जाओं ऐसा नहीं है मैं हमें सब्सक्राइब क्लॉर्क में बला था मेरा जैसे कि क्या 15 15 मिनिट या फिर 20 20 मिनिट मेरा रहता है बाकी टाइम में देता हूं जिस चीज को मुझे क्याना क्या डूर्लणते सभकर के तौर्टेrat करके मतलब आगर या जैसे की हम जानते हैं पहले भाई स्कोर लगाना है तो जितने मी सारे scoring बाला situation होता है उसको पहले निफ्टा देता हूँ 7-8 मिनिट पर 5-7 मिनुप उसके बाद पजल से बगरा करता हूँ जो तीन पजल आया चार पजल तो मिनिम्म रहता है तो 3 पेगल हो गया उसके बाद एक पेजल कमें, अगर हो गया तो ठीक है नहीं तो, तो रह देता हूं बाखी जाके कवाइं करता हूं, यहां पर मैं अठरा बीस मिनिट पे 30 से 35 कूछ कर देता हूं और उसके बाद जाके कॉइंट सेस्न देखता हूं स्कोरिंग कर दिया, उसके बाद जिसको जो पसंद है, मतलब दी आ तो तीन यह आएगा, उसमें से एक तो एजी वाला रहे का, और एक मड्रेट रहेगा और एक केसलेट आया होगा मेरे ख्याल से सो केसलेट को नहीं पकड़ना है पहले यह दुनों को खतम करना है उसके बाद अगर आपका अरिथमेटिक का फिर वार्ड प्रोलेम ठीक टाक है तो फिर उसमें से बी कुछ कर देना है तो यहां पर आप मिनिमूम 25-35 के अंदर आपको एटेम्ट करना है 20 मिनिट्स में उसके बाद जो 5-7 मिन बचा है आपको डिशाट करना है कि भाई मैं वो पजल जो स्कीप किया था या फिर मैंने यहां पर एक डियाई स्कीप किया था या फिर कुछ अधर स्कीप किया था सो उन में से मुझे क्या करना है यह आपको डिशाड करना है अपने आप में ठीक है सो उसी साब से आपको देखना है कि हां भाई यह 5-7 मिन में कौन सा कोश्चन एटेम्ट करूँ त तो अब कीशी को कर सकते अपके मौक टेस्ट में अगर अच्छा लगा है तो जरूर इसको आपके आपके एक्जांच करना तो प्लीज वीडियो को करना बाकि जो लोग जो मौक टेस्ट के बारे में पूछ रहेते हैं आगे भाई भाई बहुत सार एक्जांस है मुख्टेस्ट के बारे में अगर बात करूं भाई आपके लिए अगर अगर आप एफ़र्ट कर सकते हो माना कि बहुत प्राइस है ऐप अगर बाकि अलेपूर जरूर पर्चिस करने करें कोशिश करना अगर आप एफट कर सकते तो अगर ज्यादा डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कोड भी इस्तमल कर देना 10% एक्स्टाइब डिस्काउंट मिल जागा कोड है बाकि काली मैं सोच रहा हूं एक और एक दो सेट लगा दू और एक पर सथ स्कोर स्यार करूं अपना अपना स्कोर बताए जुरूर क्या रहा था आपका स्कोप बस पड़तरी आसे से तक टेक के रटा बाबाए